Hello Everyone! कैसे हैं आप लोग? तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Play Store का पास्वर्ड पता कर सकते हो अगर आप अपने Play Store का पास्वर्ड पता करना चाहते हो तो किस तरीके से आप सिर्फ एक मिनट के अंदर अपने play store का password पता कर सकते हो तो इस वीडियो को बिना skip किये हुए देखिएगा तो चलिए friends हम अपने वीडियो को start कर लेते हैं तो friends play store का password पता करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने play store के application को open कर लेना है play store application को open करने के बाद यहां आपको उपर अपर right corner में आपको अपने profile icon पे click कर देना है तो जैसे ही आप profile icon पे click करोगे अब इसके बाद यहां पे आपको manage your google account का option दिखेगा तो इसके उपर आप click कर देना इस पे click करने के बाद यहां पर आपके सामने कई सारे options आ जाएंगे जैसे की home, personal info, data and privacy और उसके right में आपको एक option देखने को मिलेगा security का तो यहां पे आपको security वाले option पर click कर देना है तो जैसे ही आप इस पे click करेंगे अब इसके बाद यहां पे आपके phone में जितने भी app के password बने रहेंगे वो सभी यहां पे आ जाएंगे तो यहां पर play store का password पता करने के लिए आपको यहां पे google.com पे click कर देना है तो जैसे ही आप google.com पर click करेंगे देन आपको अपने screen log का password डालना होगा इसके बाद देन उसके बाद यहां पे आपका Gmail ID और Gmail ID का password यहां पे आ जाएगा पासवर्ड को देखने के लिए यहां पर आप I वाले option पे click करके अपना password देख सकते हैं या फिर आप अपने play store का password copy अगर करना चाहते हो तो यहां पे इस वाले icon पे आपको click कर देना है तो आपका password copy हो जाएगा तो friends इसी तरीके से आप एक मिनट में अपने play store का password पता कर सकते हो तो वीडियो अगर informative लगी हो तो वीडियो को like और चैनल को subscribe जरूर करिएगा बाई बाई